hi everyone! कैसे हैं वह सब? वेल्कम तो मेरे टिफ चनल आलोग जिटली आज का जो मेरो वीडियो है वो उनके लिए है कि जिनकी स्किन पर जल्दी से रिंकल्स आ जाते हैं यानि कि एज के पहले ही रिंकल्स आ जाते हैं और रिंकल्स मुस्टली जो इना ड्राइए पर रिंगल थोड़ा लेट लेकिन गिन जिनकी ड्राइए स्किन होती है उनके छल्दी पड़ जाते हैं मज मैं आपको ऐसा फेसस्पएख बताूँगी जिसको आप लगाते ही इस्टेटम ग्लोड आउगे आपको अगर कहीं जाना है पार्टी hit संप पार्टी में जाना है और आपको इसकिंडल डल सी है तो आप इसको अगर मास्क को लगाते हो तो इसकी में ग्लोब आई ही जायेगा तो ज़्यादा बते ही नकरते हुआ है बताती हूं कि करना क्या है इसको आपपने में सिर्फ एक या दो बार मी लगाते हो तो आप अपनी इसकी में खुद फर्क देखोगे तो बहुत ही इजी है और यह आपकी किचन में ही आपको मिल जाएगा तो चलती हूँ, बदाती हूँ कि करना क्या है इस फेस मास्क को बनाने के लिए हम लेंगे दही, दही एक चमज लेंगे, आप दही घर का भी ले सकते हो, बाहर का भी ले Σकते हो, दही में skin को ये काफी ज़्यादा tight करता है skin की dryness को दूर करता है wrinkles को remove करता है anti-aging का काम करता है दोनों चीजे दही और egg तो इसमें egg में हम yellow वाला parts लेंगे इसका और आपकी skin काफी ज़्यादा dry है तो आप देखोगे instant glow आजाएगा skin में कसाव आजाएगा अगर आपकी fine lines है remove होंगी एकदम से चमा का जाएगी और आप चाओ तो इसमें honey भी डाल सकते हो मैंने इसमें honey add नहीं किया है इसमें सिर्फ मैंने रही और जो है egg डाला egg का yellow parts और ये आला white वाला आप इसको रख सकते हो अगर बाद में कुछ और भी बना लो अब ये एक paste सा बन गया है अब मैं बताऊंगी इसको लगाना कैसे इसको लगाने का तरीका है कि आप मसाज करते करते धीरे धीरे लगाओ बिल्कुर आप as a pack की तरह नहीं लगाओ क्योंकि ये बहुत जड़ी सुख जाएगा तो जितना है ना ये आपका देरे-देरे मतलब लगा लगा के हलके आजसे आप मसाज करते जाओगे तो आप देखोगे ये खतम होने लगेगा मतलब थोड़ा सुखेगा फिर आप इसके मसाज करो तो आप देखोगे कि ये आपका फेशिल जासा हो जाएगा आप एक और देखी से आपको ऐसा फेशिल जासे करना है और आप इसको आँख के उपर भी लगा सकते हो लेकिन फेशिल के जैसे मसाज नहीं करनी है बस इसको इस तरह से लगाते लगाते हलके हलके से मसाज़ करते लगाना है और लगा करके बस आपको इसको 10-15 मिनट के लिए छोड़ना है देही गाईज बहुत ज़़दा इस इनको फाइदा करता है टैनिंग को रिमूव करता है और बस मैं इसको लगा करके छोड़ दूँगी लगाने के बाद आप चाहो तो इसको नेक पे भी लगा लो हैंड में भी लगा लो जहां आपको ऐसा रिंकल्स लगा रहा है रिंकल्स दूर करने के लिए ये बहुत ही अच्छा ये मास्क है अब ये थोड़ा सुख दिया मैंने फिर इसको लगाया फिर इसको लगा करके फिर हलके से मसाज करूँगी तो अब यह दे को, बिल्कुल सूख गया है फंद्रा मिनट के बार बिल्कुल सूख गयाぜ अब इसको मैं क्या करूँगी, नॉर्मल वाटर से क्लिन करूँगी और आप चाहों तो का गुनगोना पानी भी ले सकते हो बिलकूल यह ऊपको टाइट हो गया और इसको लगा करके आपको बस यह एकत्यान रखना कि आपको बात चीत नहीं करनी है क्योंकि एक है न तो यह बिलकूल सूगआ एज़ पील अप जो हता है न पील आप मासक उस तरह से हो जाएगा यह सब्सक्राइब निकलेगा नहीं और लेकिन हो जाता है यह पील आप मास्क अब मैं इसको क्लीन करके आती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ अब यह देखो मैं क्लीन कर आई हूँ और आप देख सकते हो फेस काफी अच्छा एफेक्टिव हो गया है और बस मैं हलके से डेपड कर लो तो आप देखो कि आपकी fine lines remove हो जाएंगी और wrinkles बिल्कुल खतम हो जाएंगी तो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगए make sure like, share, comment शरूर करेगा thank you, bye bye, love you, take care